क्या आप जानते हैं कि जिस इंसान ने बॉलीवुड को मुन्ना भाई जैसा किरदार दिया, वो कभी एक टाइपराइटर बेचने वाले सेल्समैन थे? अगर आप सोच रहे हैं कि यह मजाक है तो ऐसा नहीं है। ये कहानी है राजकुमार हिरानी उर्फ राजू हिरानी की, जिन्होंने अपनी मेहनत और जुनून से फिल्म इंडस्ट्री में अपनी एक अलग पहचान बनाई। उनकी जिंदगी का हर अध्याय संघर्ष, समर्पण और सफलता से भरा हुआ है। राजू हिरानी का जन्म 20 नवंबर 1962 को नागपुर में हुआ था। उनके पिता सुरेश हिरानी नागपुर में एक टाइपिंग इंस्टीट्यूट चलाते थे। यह इंस्टीट्यूट किसी समय सिर्फ दो टाइपराइटर से शुरू हुआ था, लेकिन सुरेश हिरानी की मेहनत रंग लाई और यह इंस्टीट्यूट इतना बड़ा हो गया कि 16 बैचों में लगभग 1000 छात्र यहां टाइपिंग सीखने आते थे। टाइपिंग इंस्टीट्यूट के बढ़ते दायरे के साथ साथ टाइपराइटर्स की मांग भी बढ़ी। सुरेश हिरानी ने अपने कारोबार को बढ़ाते हुए टाइपराइटर्स बेचना भी शुरू कर दिया। यहीं से राजू हिरानी की मेहनत की कहानी शुरू होती है। राजू अपने पिता के साथ टाइपराइटर्स की सेल संभालते थे। उनकी लगन इतनी थी कि एक बार उन्होंने लगातार 40 दिनों तक रोजाना एक टाइपराइटर बेचने का रिकॉर्ड बनाया। लोग मानते थे कि राजू हिरानी अपने पिता के इस कारोबार को ही संभालेंगे, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। राजू हिरानी को फिल्मों में गहरी दिलचस्पी थी। वे एक्टर बनना चाहते थे। जब उनके पिता को यह पता चला तो उन्होंने राजू का एक फोटोशूट करवाया और उन्हें मुंबई के एक एक्टिंग स्कूल भेज दिया। लेकिन एक्टिंग स्कूल में राजू का मन नहीं लगा। महज तीन दिन बाद ही वे नागपुर लौट आए। पिता सुरेश हिरानी ने उनके सपनों को समझते हुए एक सुझाव दिया, क्यों ना तुम film and television institute of India, film institute Pune में दाखिला ले लो। यह वही जगह थी जहां से जया भादुरी, शत्रुघ्न सिन्हा और सुभाष घई जैसे दिग्गज निकले थे। राजू हिरानी ने पुणे फिल्म इंस्टीट्यूट में दाखिले के लिए आवेदन किया, लेकिन दुर्भाग्यवश एक्टिंग कोर्स बंद हो चुका था। वे डायरेक्शन कोर्स करना चाहते थे, लेकिन वहां पहले से ही बहुत ज्यादा भीड़ थी। आखिरकार उन्होंने एडिटिंग कोर्स चुना। राजू को इंस्टीट्यूट में स्कॉलरशिप भी मिली, जिससे उनकी पढ़ाई का खर्च उनके परिवार पर बोझ नहीं बना। उन्नीस सौ सतासी में पुणे फिल्म इंस्टीट्यूट से ग्रेजुएट होने के बाद राजू मुंबई चले आए। मुंबई में उनके शुरुआती दिन बेहद कठिन थे। उनके पिता ने एक बार वादा किया था कि वे मुंबई में उनके लिए एक फ्लैट खरीदेंगे, लेकिन तब तक उनके पिता का टाइपिंग इंस्टीट्यूट का कारोबार मंदा पड़ चुका था और यह वादा अधूरा रह गया। राजू अपने फिल्म इंस्टीट्यूट के दोस्तों के साथ रहते थे। कभी कभी उन्हें एडिटिंग के फ्रीलांस प्रोजेक्ट मिल जाते थे और कभी कई दिनों तक खाली बैठना पड़ता था। साल 2000 में उनकी किस्मत ने बड़ा मोड़ लिया। राजू को विधु विनोद चोपड़ा की फिल्म मिशन कश्मीर के एडिटर के तौर पर काम करने का मौका मिला। इसी साल उनके पिता को अपना टाइपिंग इंस्टीट्यूट बंद करना पड़ा। कंप्यूटर के आगमन से टाइपराइटर्स की मांग खत्म हो चुकी थी।
साल 2003 में राजू हिरानी की पहली फिल्म मुन्ना भाई एमबीबीएस रिलीज हुई। इस फिल्म को विधु विनोद चोपड़ा ने प्रोड्यूस किया था। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा दी। इसके बाद राजू हिरानी ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। उनकी हर फिल्म एक मास्टरपीस साबित हुई। उनकी फिल्में जैसे लगे रहो मुन्ना भाई, थ्री इडियट्स, पीके और संजू ने न केवल दर्शकों का दिल जीता बल्कि बॉलीवुड को भी नए आयाम दिए। राजू हिरानी के छोटे भाई का नाम संजीव हिरानी है, जो अब अपनी पत्नी के साथ अमेरिका में रहते हैं। दिलचस्प बात यह है कि राजू और उनके भाई दोनों की शादी एक ही दिन हुई थी। राजू की पत्नी मंजीत एक पायलट हैं और उनका परिवार बेहद साधारण और खुशहाल जीवन जीता है। राजू हिरानी की कहानी हमें यह सिखाती है कि अगर जुनून और समर्पण हो तो कोई भी सपना बड़ा नहीं होता। उन्होंने टाइपराइटर बेचने वाले एक साधारण परिवार से निकलकर बॉलीवुड के सबसे प्रतिष्ठित डायरेक्टर्स में अपना नाम दर्ज करवाया। उनकी फिल्मों में जो भावनाएं, ह्यूमर और सामाजिक संदेश होते हैं, वह इस बात का प्रमाण है कि सच्चे आर्टिस्ट वही हैं जो अपनी कहानियों से लोगों के दिलों को छू जाएं। आज राजू हिरानी एक ऐसा नाम है जिसे बॉलीवुड का हर कोना जानता है। उनकी फिल्मों ने न केवल रिकॉर्ड तोड़े बल्कि दर्शकों के दिलों में एक गहरी छाप छोड़ी। राजू हिरानी का जीवन हमें प्रेरित करता है कि संघर्षों के बावजूद अपने सपनों को जीना और उन्हें सच करना संभव है। जो लोग खुद पर भरोसा करते हैं उनके लिए आसमान की ऊंचाई भी कम पड़ जाती है। यही बात राजू हिरानी की जिंदगी को परिभाषित करती है।